दोस्तो ये है Realme Watch Realme ने अपना स्मार्ट वाच इंडिया में लाँच कर दिया है जिसका नाम है Realme Watch इसका प्राइजिंग बहुत ही बढ़िया है 3999 रुपीज और इसमें आपको वो सारे फीचर्स मिलेंगे जो आम तोर पे आपको स्मार्ट वाच इसमें मिलते हैं यह है Realme Watch का Box Packing और यह वाच है यह कुछ हद तक Apple Watch की तरह दिखता है वैसे इसका जो Box Packing है यह भी काफी हद तक Apple Watch से inspired है अगर आपने मेरा Apple Watch Series 4 का वीडियो देखा होगा तो इस प्रकार की Box Packing जो है आपको Apple Smart Watch में देखने को मिलती है तो यहाँ पर भी उसी प्रकार का Box Packing दिया हुआ है Key Specifications यहाँ पर दिया हुआ है लेकिन जैसे-जैसे मैं इसके इंबॉक्सिंग करूँगा तो मैं आपको इसके बारे में बता दूँगा चलिए यह जो Box Pack है इसे मैं खोल देता हूँ यह जो Smart Watch है Realme Watch इसका प्राइजिंग है 3999 रूपेस और इस प्रकार से वाच को पैक किया हुआ है Apple का Smart Watch है उसका Packing भी आपको इसी प्रकार का मिलने वाला है अगर आप Apple Smart Watch खरीतते हैं तो वैसे जो Smart Watch है इसका मैंने उप्योग करना शुरू कर दिया है क्योंकि मुझे कुछ टेस्टिंग करना था तो इस प्रकार का दिखता है यह Smart Watch फिलाल देखते हैं कि इसके अलावा Box में क्या-क्या मिलता है यह लिजिए यह जो Box है इसे आपको इस प्रकार से खोलना है एकदम डिट्टो Apple का जो Series Smart Watch है उसका जो Box Packing है सेम प्रकार का Box Packing स्टाइल यहाँ पर दिया हुआ है यह दिखिए यह है Charging Dock अगर आपको यह Watch को Charge करना है तो यह दिखिए Watch के पीछे यहाँ पर Charging Points है और यह जो Dock है इसे आपको इसके साथ में माच करना है यह Magnetic है यह दिखिए और यह जो दूसरा End है इसे आपको आप प्रड़क के बारे में जानकारी मिल जाएगी तो यह देखिए यह है Realme Smart Watch इस प्रकार का दिखता है वैसे इसकी जो बिल्ड़ फिनिशिंग है प्राइजिंग के साब से काफी बढ़िया है यह जो स्ट्राप है यह सिलिकॉन मट्रियल से बना हुआ है वैसे इतना ज्यादा soft तो नहीं है लेकिन quality काफी बढ़िया है और यह spring mechanism के साथ में आता है इनकेस आपको यह जो strap है इसे replace करना है तो आप असानी से कर पाएंगे नीचे देख सकते हैं कि heart rate sensor दिया हुआ है और charging points के बारे में मैंने आपको पहली बता दिया अगर आपको charge करना है तो जो dog दिया ह इस बटन को प्रेस करते ही जो watch है वह ओन हो जाता है screen on हो जाता है फिर से प्रेस करते ही off हो जाता है यह दिखिए इस प्रकार से आप navigation कर पाएंगे यह button को प्रेस करेंगे तो फिर से यह home screen पर आ जाएगा जो की default watch face है अब यह watch face है इसे आप change कर सकते हैं सबसे पहले तो मै 1.4 inches का touchscreen display है 320 by 320 pixels resolution के साथ में आता है वैसे screen की quality काफी बढ़िया है और मैं आपको बताता हूँ कि अगर मैं धूप में जाओ तो यह जो screen है किस प्रकार का दिखने वाला है क्योंकि काफी लोग मुझसे पूछने वाले हैं कि इसका जो display है क्या धूप में visible है या नहीं जैस brightness का icon इसका उप्योग करके आप जो brightness है intensity जो है display की उसे आप change कर सकते हैं तो जब मैंने यह जो sunlight test किया था तो मैंने जो intensity है उसे maximum पर रखा था यह जो option आप देख रहे हैं इसे आप enable या disable कर सकते हैं यह basically जो wrist है उसे अगर आप twist करेंगे अभी फिलाल off है तो अगर समझे य तो यह on नहीं होने वाला है तो अगर आपको यह जो feature है automatically चाहिए तो आप इसे enable रखिए यह देखिए इस परिकार से तो अगर आप wrist को twist करेंगे इस परिकार से तो जो screen है automatically कुछ देर के लिए on हो जाएगा यह देखिए यहाँ पर power saving mode भी है जिसमें यह जो display है यह देखि instructions दिया हुआ है आपको follow करना है मतलब कि यह बटन है इसे कुछ देर press करके hold करना है उसके बाद में यह देखिए अब यह smart feature mode में आ गया है तो basically आप उपर से रीचे swipe कर सकते हैं इस प्रकार से left to right swipe कर सकते हैं नीचे से उपर swipe कर सकते हैं जहाँ पर आपको menu के बहुत सारे options options मिल जाते हैं अब बहुत सारे जो features हैं आपको दूसरे smart watches में भी मिल जाते हैं मैं खासकर कि जो setting option है आपको बतायता हूं यह देखिए इस प्रकार का है यह setting option और आप right to left भी swipe कर सकते हैं यह देखिए आप यह जो watch है इसका जो strap है यह exciting color options में available है watch face जो है इसे tap करके hold कीज और आप जो watch face है उसे change कर पाएंगे यह देखिए यह कुछ watch faces है खासकर कि यह जो watch face है यह मुझे काफी पसंद आया तो इस प्रकार के बहुत सारे watch faces available है in fact जब मैं application के बारे में आपको बताऊंगा तब आपको भैतर idea मिल जाएगा इस watch को उप्योग करने के लिए आपको real me link नामक application को google play store से download करना पड़ेगा जिसे मैंने already कर दिया है यह देखिए यह है वो application और मैंने यह जो smart watch है इस realme smartphone के साथ में pair भी कर दिया है जो process है बहुत ही असान किसम का है कोई भी कर लेगा और जब कभी आप application को load करेंगे तो जो data है smart watch से automatically application में sync हो जाएगा सबसे पह of time 6 watch faces जो है उसे आप watch पर store कर पाएंगे और इसके अलावा बहुत सारे और अन्य watch faces realme add करने वाला है यह वाला भी काफी interesting लग रहा है और यह देखिए यहां पर बहुत सारे options है notification का भी option है यहां पर जो भी applications आपने install किये हुए है अगर आपको उनका notification चाहिए smart watch पर तो उ 24 hours monitoring यह जो smart watch है इसमें built-in heart rate sensor दिया हुआ है और अगर आपको 24 hours monitoring करना है तो उसे आप activate कर सकते हैं by default यह हर 5 minute में एक बार आपका heart rate है उसे चेक करने वाला है इसके अलावा find my phone music playback control मतलब की जो watch है इसका उप्योग करके आप आपकी smart phone पर music play हो रहा है उसे आप control कर इतना ही नहीं smart phone का camera है उसे भी आप remote shutter की तरह उप्योग कर पाएंगे इस smart watch का उप्योग करके और weather का option है upgrade option यहां से आपको करना पड़ेगा तो यह सारे options आपको इस application में मिल जाएंगे और यहां पर आपको exactly पता जल जाता है कि आपको fitness activity है वो किस प्रकार का है heart rate के अला इस प्रकार से पकर कर रखता हूं और यह measuring करना इसने शुरू कर दिया है यह जो SPO2 है basically आपका जो oxygen levels है उसको monitor करता है तो इसका जो reading है तकरीबन 98 जानता मुझे लगता है 98-99 क्या इस पास आना चाहिए मतलब की normal है यह देखिए मेरा SPO2 level है 98 जो की normal है यह दिखिए smart watch को म मैंने अपने हाथों में पहन लिया है और यह काफी बढ़िया किसम का लग रहा है realme smart watch 14 sporting activities को track कर सकता है और जब कभी आपको in sporting activities का उप्यों करना है तो आप watch का उप्यों करके जो activity है उसे select कर सकते हैं या फिर जो application है उसका उप्यों कर सकते हैं एक चीज़ मैं को बता दू कि जो watch है इसमें built-in GPS नहीं है और अगर आपको GPS का उप्यों करना है तो उसके लिए जो application दिया हुआ है आप उसका उप्यों कर सकते हैं application के जरीए आप जो exercise mode है उसे आप select कर सकते हैं और automatically जो smartphone का GPS है उसका उप्यों किया जाएगा जब कभी आप GPS का उप्यों करते हैं तो जो accuracy है आपको काफी बढ़िया मिलती है यह watch IP68 certified है मतलब की water resistant है अगर आप अपने हाथों को धो रहे हैं तो यह watch pen के भी हाथ दो सकते हैं कोई issue नहीं है अब इस watch में built-in microphone भी नहीं है और built-in speaker भी नहीं है वैसे आपको call notification तो watch पर मिल जाएगा लेकिन अगर आपको call receive करना है तो आपको phone का ही उपयोग करना पड़ेगा लेकिन यह watch है इस पर आप जो call आपको आ रहा है उसे आप cancel कर सकते हैं important चीज़ बतना चाहता हूं कि यह जो real mean link application है फिलाल तो सिर्फ android platform पर ही available है iOS platform पर available नहीं है तो यह smart watch आपके physical activities को track कर सकता है आपके sleep को भी monitor कर सकता है ज उसे भी 10 step लेना चाहिए ऐसा नहीं होता है क्योंकि हर एक जो fitness band होती है या smart watches होता है यह अलग-अलग प्रकार से काम करते हैं और basically आपका hand movement है उसके basis पर यह watch है यह calculate करता है कि आपने कितना step लिया हुआ है तो आपको accuracy नहीं देखना चाहिए consistency देखना चाहिए और जाता क smart watch में 160 mAh की battery है जो आपको तकरीबन 7 से 10 दिन का battery life दे सकती है डिबन करता है आपके usage पर और आपने किन-किन प्रकार की notifications को enable किया हुआ है और खास करके जो heart rate monitoring है अगर आपने उसे off रखा हुआ है तो आपको definitely जादा battery life मिल जाएगा तकरीबन 9 से 10 दिन का और अगर आपने 7 days का battery life आपको मिल जाएगा वैसे जो realme watch है इसका interface मुझे काफी बढ़िया लगा और खास करके और भी watch faces एड होने वाले हैं प्राइजिंग इसका काफी बढ़िया है 3999 रुपीस दोस्तों क्या आप इस प्रकार के smart watch खरीदने का सोच रहे हैं comments के मादिम से आप मुझे बत रहे हैं